हेलो फ्रेंड्स, आपके पास अगर सैमसंग का मोबाइल है और उस पर एंड्रॉयड 11 का सॉफ्टवेयर है तो ये वाला जो touch pointer है आप किस तरह से इनेबल कर सकते हैं वही सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज़ नहीं करना पड़ेगा, आपके मोबाइल के सेटिंग के अंदर ही है, बस उसको आपको इनेबल करना होता है। पहले तो मैं अपना मोबाइल को रोटेट कर लेता हूँ ताकि व्यू बढ़िया मिले। तो सबसे पहले जो आपको करना होगा, आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना होगा। देन यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। देन यहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन को आपको फाइंड करना होगा। देन यहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल और करना है। देन यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन दिख जाएगा। सो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे टैप करना है। देन थोड़ा सा स्क्रॉल और करना है। देन यहाँ पे आपको बिल्ड नंबर दिख जाएगा। यहाँ पे आपको लगातार सात बार टैप करना होगा बिना रुके। और उसके बाद आपका मोबाइल पर अगर कोई स्क्रीन लॉक का पासवर्ड दिया हुआ है तो स्क्रीन लॉक का पासवर्ड आपको यहाँ पे दे देना है। देन यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। देन उसके बाद बैक आ जाना है। देन यहाँ पे अबाउट फ़ोन के नीचे ही आपको डेवलपर ऑप्शन दिख जाएगा। सो यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन पे टैप करना होगा। देन यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। देन यहाँ पे आपको इनपुट सेक्शन ढूंढ लेना है। यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन पे बहुत कुछ एक्सटर्नल आप कर सकते हैं, बट सब कुछ तो मैं अभी बता नहीं रहा हूँ आपको। यहाँ पे जो आपको इनपुट सेक्शन फाइंड करना होगा। देन यहाँ पे शो टैप आपको दिख जाएगा और सिंपली यहाँ पे आपको टैप करके इसको आपको ऑन कर देना होगा। उसके बाद ये जो touch pointer है छोटा सा, ये आपको दिख जाएगा। सो उसके बाद आपको बैक आना होगा। देन यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी पे आपको टैप करना होगा। देन यहाँ पे आपको इनोरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी दिख जाएगा, इस पे आपको सिंपली टैप करना होगा। देन यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। देन यहाँ पे आपको टच सेटिंग मिल जाएगा। देन यहाँ पे इग्नोर रिपीट टचेस, इसको आपको यहाँ पे टैप करना होगा। देन यहाँ पे इसको ऑन कर देना है। देन आपका जो touch pointer है वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। सो बस इतना ही आपको करना होता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो अगर थोड़ा भी हेल्पफुल रहा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। So thank you for watching and take care.